स्टूडेंट गुड मॉर्निंग तो अपनी प्रश्नावली आठ में क्वेश्चन नंबर <clears throat> हमने चौबीस तक बता दिए थे, अब क्वेश्चन नंबर पच्चीसवा चलता है। तो ये पच्चीसवें क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, चित्र पे ध्यान रखना है, एक राजमार्ग एक मीनार के नीचे से होकर गुजरता है। तो सबसे पहले अपने पास में एक राजमार्ग बनाना है। मान के चलो ये एक राजमार्ग है, सड़क एक मीनार के नीचे से होकर गुजरता है, मीनार के साइड में होकर जाता है मान चलो। तो अपने पास में यहाँ हमने मीनार बना दी, ये क्या है अपने पास में मीनार। एक राजमार्ग एक मीनार के नीचे से होकर गुजरता है। एक आदमी मीनार के शिखर से एक कार का अवनमन कोण 30 डिग्री पर देखता है। तो यहाँ पे एक व्यक्ति बैठा हुआ है इस जगह पे, और यहाँ पे मान के चलो एक कार चल रही है और उस कार को नीचे की तरफ देखता है यूँ 30 डिग्री के अवनमन कोण पर। तो पहले यहाँ सामने देखेगा तो ये कोण कितना हुआ 30 डिग्री, तो ये जेड की आकृति हो गई, तो ये कोण भी कितना हो गया यहाँ पे 30 डिग्री। तो शिखर से एक कार का अवनमन कोण 30 डिग्री पर देखता है। यह कार एक समान गति से मीनार के नज़दीक आ रही है, मतलब यहाँ से ये कार बिल्कुल मीनार के पास में जा रही है समान चाल से। तो छः सेकंड पश्चात उसका उन्नयन कोण, तो मान चलो कार यहाँ से यहाँ पहुँच गई कितने सेकंड में, छः सेकंड में। तब यहाँ से उस, जब फिर वो व्यक्ति दोबारा उस कार को देखता है तो ये 30 से 60 डिग्री का कोण बन जाता है, अवनमन कोण पर देखता है। तो कार कितने समय में मीनार के नीचे से गुजर जाएगी, तो ये पूछ रहा है कार कितने समय में, कि यहाँ से यहाँ तक उसने छः सेकंड लिए थे, तो यहाँ से यहाँ तक यानी कार कितने सेकंड में मीनार के नीचे से होकर गुजर जाएगी, तो इस समय को पूछ रहा है यहाँ तक। ये दूरी अपने पास में x है, ये दूरी अपने मान ली y, और यहाँ पर समय मान लिया t सेकंड में कार मीनार के नीचे से होकर गुजर जाएगी। कितने सेकंड में, टी सेकंड में। क्योंकि ये दूरी है अपने पास में, ये दूरी यहाँ तक की हमने क्या मानी है x मीटर, और ये दूरी है जो शेष बची है इसको हमने क्या मान लिया y मीटर, और मीनार की ऊंचाई को हमने h मीटर मान लिया। तो यहाँ से चालू करते हैं ए बी सी और डी, और यहाँ पे क्या है ई। तो पहला अपना कौन सा त्रिभुज हुआ ए बी सी। तो यहाँ पे ये जेड की आकृति है, तो यहाँ पे कोण कितने का है अवनमन कोण साठ का, तो यहाँ पे भी कितना आ गया साठ का एकांतर कोण।
तो पहला त्रिभुज है अपने पास में ए बी सी और दूसरा है ए बी डी। इस तरीका से दो त्रिभुज चल बने हुए हैं, उन दोनों त्रिभुजों में बारी बारी से चलना है और हमें इस तरीका से इस टी का मान ज्ञात करना है कि कार कितने समय में उस मीनार को क्रॉस कर जाएगी यानी पार कर जाएगी। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे हल क्वेश्चन नंबर 25 को हल करना है, तो उसमें लिखना है माना कार टी सेकंड में मीनार को पार करेगी, मीनार को पार करेगी। ये हमने टी सेकंड मान लिया। अब उसमें कोण दे रखे अपने पास में, कोण कोष्टक में थीटा एक तो 30 डिग्री है और एक कितना है उसमें 60 डिग्री। बिल्कुल धीरे धीरे आराम से समझाऊंगा। अब इसमें हमें त्रिभुज छोटे वाले में चलना है, तो त्रिभुज एबीसी में वही सूत्र है, लंब बटे आधार, लंब बटे आधार। तो एल बटे ए बराबर छोटे के लिए दे रखा है इसमें टेन कितना 60। अब लंब का मान अपने पास में एच है, आधार का मान अपने पास में वाई है, बराबर यहाँ पर अंडर रूट तीन बटे कितना एक। वज्रगुणा करते हैं इस तरीका से, तो h बराबर y अंडर रूट तीन मीटर आ गया। समीकरण कितना हुआ एक। पहला समीकरण बना लिया हमने कि h बराबर y अंडर रूट तीन मीटर। अब हमें बड़े वाले त्रिभुज चलना है, तो त्रिभुज बड़े वाले का नाम है ए वी और डी। तो यहाँ पे ए वी डी में त्रिभुज कौन से में, ए वी डी में। तो ए वी डी में हमें फिर दोबारा से एल बटे ए बराबर यहाँ पे टेन तीस है बड़े वाले के लिए। अब एल का मान देखना है तो एच, यहाँ पे हमें कंटिन्यूटी के चिन्ह लगाने इस जगह पे, ऐसे ही इस जगह पे कंटिन्यूटी के चिन्ह लगाने। तो लंब का मान दे रखा है एच, आधार का मान, अब आधार पूरा हो जाएगा ये जुड़ के, तो x प्लस वाई हो जाएगा। तो कितना होगा यहाँ पे x प्लस वाई बराबर एक बटे अंडर रूट तीन। आगे कंटिन्यूटी, अब हमें h का मान रखना है समीकरण एक का, तो h बराबर y अंडर रूट तीन है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं y अंडर रूट तीन बटे x प्लस वाई बराबर एक बटे अंडर रूट तीन। अब आगे हल करते हैं, आगे हल करने के लिए x plus Y बराबर क्या है अपने पास में, x plus Y बराबर अंडर तीन का गुणा अंडर तीन से करेंगे तीन, तीन वाई हो गया, ठीक है ना, यहाँ तक आ गया। अब आगे देखते हैं इसी तरीका से, या हम यूँ कैसे भी कर सकते हैं, जैसे तुम्हारी इच्छा है कि पहले इसको ले लेते हैं तो तीन वाई आ जाएगा और बराबर यहाँ पे x plus क्या आ जाएगा वाई। आगे इस जगह पे ले लेते हैं हम सवाल को, y को आगे लाएंगे तो घट जाएगा, तो कितने बचेंगे टू वाई बराबर कितना है x। अब इस जगह पे हम मान रख देते हैं, इस जगह पे हम समय वाला, क्योंकि ये मीटर में है तो अब इसका मान हम समय के लिए रख देते हैं, क्योंकि हमें समय का मान निकालना है कि कार कितने समय में पहुंचेगी। तो सबसे पहले हमने y की जगह पे क्या माना था, समय t second, तो y की जगह पे हमने t लिख दिया बराबर x का मान उसमें दे रखा है, कितना दे रखा है छः, बटे में कितने जाएंगे दो, तो अपना समय आ गया t बराबर कितना आ गया तीन सेकंड। तो यहाँ पे लिखना है अतः कार मीनार तक पहुंचने में जो लगेगा समय, अगर अतः कार द्वारा, अतः कार तीन सेकंड में मीनार को पार करेगी, मीनार को पार करेगी या क्रॉस करेगी। तो इस तरीका से ज़्यादा कठिन नहीं था, जो पहले से सवाल बताते आ रहे हैं उसी तरीका से सेम उसी तरीका से ये सवाल था। तो दोबारा से देखते हैं कि माना कार द्वारा कार टी सेकंड में मीनार को पार करेगी। कौन दे रखे हैं अपने पास में, त्रिभुज एबीसी में लंब बटे आधार जो भी कुछ है उस तरीका से एंड चल रहा है अपना सवाल का। तो h बराबर वाई अंडर तीन मीटर आ गया। अब त्रिभुज ABD में लंब बटे आधार, लंब h है, आधार हो गया x plus Y बराबर एक बटे अंडर रूट तीन, टेन तीस का मान हमने h का मान रखा है y under root तीन और जो भी है। अब हमने अंडर तीन का गुणा अंडर तीन से करके तीन वाई बराबर x plus Y, Y को आगे लाए तो तीन वाई से घट के कितने बचे दो वाई बराबर एक्स। अब यहाँ पे हमें मान रखना है कि वाई जो दूरी है वो कितने समय में पार करनी है हमें टी सेकंड में, तो वाई की जगह पर टी लिख दिया, एक्स का मान उसमें दे रखा है कितना छः सेकंड बटे कितना जाएगा दो, तो यानी टी का मान आ गया तीन सेकंड। अतः कार मीनार को क्रॉस करने में या पार करने में तीन सेकंड का समय लगेगी। तो इस तरीका से अपना सवाल है। अब इसको एक बार आप नोट कर सकते हैं अपनी नोटबुक में। तो अगला सवाल लेंगे। हाँ, तो अगला क्वेश्चन है अपने पास में, क्वेश्चन नंबर है छब्बीस।
तो पहले भी मैंने बता दिया था, एक बार आ चुका है ये सवाल, तो अब के मैं दोबारा बता रहा हूँ। थोड़ा सा अंतर तो होता है हर सवालों में संख्याओं का, कि मान के चलो एक मीनार है अपने पास में, ये अपने पास में एक मीनार है और मीनार के आधार से एक सरल रेखा में, ये एक सरल रेखा है, मीनार के आधार से सरल रेखा में एक चार मीटर दूर बिंदु है और एक नौ मीटर दूर बिंदु है। तो कहाँ से? मीनार के आधार से। ये बिंदु है, ये बिंदु है, इसमें कितना मीटर है? चार मीटर। और ये बिंदु है, ये मीनार के कितना है उसमें? नौ मीटर। तो इसकी पूरी टोटल जो लंबाई दे रखी है नौ मीटर और इसकी लंबाई टोटल कितनी दे रखी है? चार मीटर इस बिंदु की। कहाँ से? मीनार के आधार से। मीनार के आधार से इस बिंदु की दूरी है चार मीटर और मीनार के आधार से इस बिंदु की दूरी है नौ मीटर। वहाँ से मीनार के शिखर के उन्नयन कोण दोनों जगह से, दोनों बिंदुओं से, दोनों बिंदुओं से मीनार के शिखर के उन्नयन कोण, ये दोनों जो कोण हैं ये पूरक कोण हैं। क्या है? पूरक। इन दोनों कोणों, कोण पूरक कोण है, यानी इन दोनों कोणों का मान नब्बे डिग्री है। पूरक कोण किसे कहते हैं? जिन दो कोणों का मान नब्बे डिग्री होता है उन्हें हम पूरक कोण कहते हैं, और जिन दो कोणों का मान 180 डिग्री होता है उन्हें हम संपूरक कोण कहते हैं। तो ये दोनों कोण पूरक कोण है। क्या है ये? पूरक कोण है। अब इनमें से दोनों में से मानना है हमें, यानी दोनों का योग पता है हमें, दोनों कोणों का योग पता है कि योग दोनों का कितना है। तो कितना है दोनों का कोणों का योग? नब्बे डिग्री। अब एक को हम थीटा मान लेते हैं, जैसे मान मान के चलो इस कोण को हम थीटा मान लिया, तो ये जो कोण बचा है ये होगा नब्बे डिग्री माइनस थीटा। जैसे ये साठ मान के चले, ये साठ है तो नब्बे में साठ घटा के यहाँ कितना आया? तीस, तीस और साठ टोटल नब्बे हो गए। तो एक को हमें मानना है थीटा, जब एक को हमें थीटा मानना है तो दूसरा कितना बचेगा? नब्बे माइनस थीटा, नब्बे माइनस थीटा। इस तरीका से दोनों कोण पूरक कोण है। तो सिद्ध कीजिए कि मीनार की ऊंचाई छः मीटर है। मीनार की ऊंचाई क्या है? छः मीटर। ये हमें क्या करना है? सिद्ध करना है। तो अब इसमें वही सबसे पहले यहाँ पे हम ए बी सी और यहाँ पे क्या मान लेते हैं? डी। ये हमने ए बी सी डी मान लिया।
छोटा त्रिभुज का नाम है अपने पास में ए बी सी और बड़े त्रिभुज का नाम है ए बी डी। इन दोनों में से पहले छोटे में चलना है, उसके बाद में बड़े में चलना है। मैंने आज तक पूरी प्रश्नावली ख़त्म होने पे है, जिस दिन से मैंने स्टार्ट की है उस दिन से मैंने एक ही तरीका से क्वेश्चन बताए, कोई भी बिल्कुल डिफरेंट नहीं किया है, एक ही तरीका से, जिससे अधिक से अधिक ज़्यादा सीख सके। सबसे पहले छोटे त्रिभुज में चलना है, छोटे त्रिभुज में समीकरण एक बनाना है और उस समीकरण एक का मान बड़े वाले त्रिभुज के मानों के अंदर रखना है और उस तरीका से हमें या तो x का मान ज्ञात करना है या h का मान ज्ञात करना है। और शायद यही तो मैंने आज तक बताया है तुम्हारे लिए। देख लो, अगर कहीं भी मैंने कोई भी डिफरेंट किया हो तो सवालों में कोई नहीं किया है ना, तो इस तरीका से अब अपने पास में ये सवाल हो गया अपना। अब इसमें से हमें किसका क्या सिद्ध करना है कि मीनार की ऊंचाई छः मीटर है। तो सबसे पहले यहीं से चालू करते हैं, सिद्ध करना है। अब सिद्ध क्या करना है वो तुम जानते हैं कि मीनार की ऊंचाई बराबर कितनी, छः मीटर। अब यहाँ पे हल लिख लो या उपपत्ति लिख लो, जो भी है वो हमें आगे सवाल को बढ़ाना है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे माना मीनार की ऊंचाई बराबर एच मीटर। हम एच मीटर मानेंगे, क्या मानेंगे, एच मीटर। अब अपने पास में जो कुछ दे रखा है वो है ही है। अब सबसे पहले त्रिभुज चलते हैं हम छोटे वाले में ए बी सी में, वही लंब बटे आधार बराबर टेन थीटा, लंब बटे आधार बराबर टेन थीटा है। लंब का मान एच माना है हमने, आधार का मान दे रखा है अपने पास में कितना, चार बराबर यहाँ पे अपने पास में क्या है टेन थीटा, इससे ज़्यादा होगा नहीं। समीकरण कितना बना लिया हमने, एक, क्योंकि टेन थीटा का मान नहीं दे रखा है तो यहीं पर हमने समीकरण एक बना लिया। अब चलते हैं हम बड़े वाले त्रिभुज में, तो बड़े वाले त्रिभुज का नाम है ए बी डी, उसमें लंब बटे आधार बराबर टेन कोष्टक में नब्बे डिग्री माइनस थीटा है। तो लंब का मान वही एच है, आधार का मान नीचे का पूरा जो दे रखा है अपने पास में कितना, नौ मीटर। मीनार के आधार से दूसरे बिंदु की दूरी नौ मीटर है बराबर। यहाँ पे ये अपने पास में सूत्र है प्रश्नावली सात पॉइंट दो में, जो लास्ट में सूत्र चले थे कि टेन कोष्टक में नब्बे minus theta is equal to cot theta, cot theta बराबर टेन कोष्टक में नब्बे माइनस थीटा। तो इसकी जगह पे क्या आएगा अपने पास में कॉट थीटा, और ये हो गया समीकरण कितना दो। अब मान नहीं रख सकते हैं इसलिए समीकरण दो बना दिया। अब हमें समीकरण एक और दो का गुणा करना है। क्या करना है, तो यहाँ पर लिखना है हमें समीकरण एक इंटू समीकरण कितना अपने पास में दो, आपस में गुणा करना है। यहाँ बीच में हमें कंटिन्यूटी के चिन्ह लगाने जो मैंने पहले भी लगाता था। अब यहाँ पर फिर दोबारा कंटिन्यूटी का चिन्ह लगाना है और हमें यहाँ पे गुणा करना है। क्या करना है, गुणा। तो एच बटे चार और एच बटे नौ का गुणा करना है। तो एच बटे चार गुणा एच बटे नौ बराबर इधर टेन थीटा गुणा कॉट थीटा, ये आ गया अपने पास में। अब साइड में ले लेते हैं, एच का गुणा एच से करेंगे तो सबसे पहले कंटिन्यूटी, एच का गुणा एच से करेंगे तो एच स्क्वायर और चार का गुणा नौ से करेंगे छत्तीस बराबर, और tan theta into cot theta का मान एक होता है। और नहीं तो और बताऊं, टेन थीटा है ही अपने पास में, गुणा कॉट थीटा का मान एक बटे टेन है, टेन से टेन कट गया एक बचा। और बताऊं, टेन का मान साइन बटे कॉस है और कॉट का मान कॉस बटे साइन है, साइन तो साइन कॉस ते कॉस कट के एक बचा है। जैसे भी है उस तरीका से अपना मान कितना आ गया, एक आ गया। अब हम यहाँ पर वज्र गुणा करते हैं तो एच स्क्वायर बराबर कितना आ गया छत्तीस और एच बराबर अंडर रूट कितना आ गया छत्तीस और एच बराबर आ गया अपने पास में कितना छः। और यही हमें क्या करना था, सिद्ध की मीनार की ऊंचाई छः मीटर है। अतः मीनार की ऊंचाई कितनी है, कितनी आई है छः मीटर। और यही अपने पास में पहले से ही दे रखा था, ये हमने सवाल सिद्ध कर दिया। तो ज़्यादा कठिन नहीं है, कहीं भी ऐसी कोई चीज़ नहीं है कठिन के लिए जो तुम्हारी समझ में नहीं आए। तो एक बार और देख सकते हैं, चित्र को देख सकते हैं, ये तो बिल्कुल सरल है। समीकरण एक, समीकरण दो और समीकरण एक और दो का क्या किया है हमने, गुणा, और ये आंसर हमने ला दिया है कितना, छः मीटर। तो दोबारा से कि सबसे पहले एक मीनार है, मीनार के आधार से यानी बी बिंदु से, बी बिंदु मीनार का आधार और ए बिंदु मीनार का क्या है, शिखर है। तो ध्यान रखना, चित्र ही चित्र बताऊंगा केवल एक बार। मीनार के आधार से, मीनार के आधार से दो बिंदु हैं एक समांतर रेखा में समतल भूमि पर, एक तो चार मीटर दूर है और एक मीनार के आधार से नौ मीटर दूर है। तो यहाँ तक की दूरी चार और ये फुल दूरी कितनी हो गई, नौ मीटर। वहाँ उन दोनों बिंदुओं से, उन दोनों बिंदुओं से मीनार के शिखर के उन्नयन कोण, मीनार के शिखर के उन्नयन कोण, एक इस बिंदु से और एक इस बिंदु से मीनार के शिखर के उन्नयन कोण पूरक कोण है। क्या है? पूरक कोण है। मतलब कहने का मतलब है इन दोनों कोणों का मान 90 डिग्री है। कितना है? 90 डिग्री। तो अब एक हमने थीटा मान लिया तो दूसरा होगा 90 माइनस थीटा, क्योंकि 90 में से थीटा घटाएँगे जो बचेगा और जो थीटा का मान होगा उन दोनों का मान 90 आना चाहिए। अब कुछ भी रख सकते हैं, जैसे यहाँ पे 30 है तो 90 में 30 घटा के 60 बचे, 60 और 30 90, यहाँ 60 है वहाँ 90 में 60 घटाएँगे 30, 30 और 60 90। तो इस तरीका से इसके पूरक कोण उन्नयन कोण, उन्नयन कोण पूरक कोण है। तो इस तरीका से हमने ये चित्र बनाया था और चित्र जब बन जाता है तो इस बात को तुम जानते हैं कि सवाल में फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। तो एक बार इस सवाल को नोट कर सकते हैं। हाँ, तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। तो 27 जब क्वेश्चन हल करना है तो सबसे पहले उसका क्या बनाना है, हमें चित्र बनाना है। तो चित्र बनाने के लिए सबसे पहले सड़क के एक ओर मीनार है और दूसरी ओर मकान है। एक तरफ मकान और दूसरी तरफ मीनार। अब ये बात जानते हैं मकान की जो ऊंचाई वो रहेगी वो कम रहेगी और मीनार की ऊंचाई ज़्यादा रहेगी। तो एक ओर मीनार तथा दूसरी ओर मकान है। मान के चलो ये अपने पास में मीनार है और ये नीचे की अपने पास में क्या है, जमीन, भूमि, और ये अपने पास में एक मकान है।
क्योंकि मीनार की ऊंचाई हमने अधिक रखी है और मीन भवन की ऊंचाई हमने कम रखी है। सड़क के एक ओर मीनार तथा दूसरी ओर एक मकान स्थित है। मीनार के शिखर से मकान की छत, यहाँ पे मान के चलो कोई व्यक्ति बैठा हुआ है ऊपर, यहाँ से इस मीनार के शिखर से हमें दो जगह देखना है, वो भी कहाँ, नीचे की तरफ। अब इस दो, यहाँ से हमें एक तो मकान की छत देखनी है और एक इसी बिंदु से मीनार का आधार बिंदु देखना है। तो दोबारा देखो, सड़क के एक ओर मीनार तथा दूसरी ओर एक मकान स्थित है। मीनार के शिखर से मकान की छत और आधार के अवनमन कोण 45 व 60 डिग्री हैं। तो पहले बैठा हुआ व्यक्ति सामने देखेगा, तो एक तो ये ये कोण 45 है और एक ये कोण कितना है, 60 डिग्री है। तो 45 डिग्री व 60 डिग्री है। तो अब हमें यूँ चलना है, देखो ध्यान रखना इस तरीका से यूँ चल रहे हैं और हमें यूँ जेड की आकृति बनानी है। जब ये कोण अपने पास में 45 है तो ये अपने पास में 45 आ गया एकांतर कोण, और ये फिर दोबारा चलना है, यहाँ पे यहाँ बढ़ गए तो यहाँ जाके नीचे की तरफ जाके यहाँ पे कोण बन गया कितने का, 60 डिग्री का। मकान की ऊंचाई 12 मीटर है तो भवन की, मकान की ऊंचाई 12 मीटर है तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो मकान की ऊंचाई कितनी है यहाँ पे, 12 मीटर। तो हमें मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं सवाल को। तो बिल्कुल नॉर्मल है, जो क्रिया करता हूँ चित्र में वो सारी क्रिया तुम्हें भी करनी है पेपर में। अब ये नहीं है कि इससे भी सवाल नहीं हो सकता है, तो इसमें और क्या-क्या प्रक्रिया करनी है वो विशेषकर ध्यान देना है तुम्हें। तो क्या ध्यान देना है कि देखो ये अपने पास में कितनी है, 12, तो यहाँ तक ये फ्री में मिल गई अपने पास में, ये 12 मीटर आ गई यहाँ तक। आधी ऊंचाई तो हमने ज्ञात कर ली, बातों बातों में ही हमें आधी ऊंचाई ज्ञात कर ली मीनार की, कितनी आ गई, 12 मीटर। क्योंकि ये 12 मीटर ऊंचा मकान है, भवन है, तो यहाँ तक की ऊंचाई तो 12 ही रहेगी मीनार की भी। तो बातों बातों में हमने 12 मीटर आधी ऊंचाई ज्ञात कर ली। अब आधी ऊंचाई को हम शेष ऊंचाई को एच मान लेते हैं, तो टोटल ऊंचाई कितनी हो गई, एच प्लस बारह, किसकी, मीनार की ऊंचाई। अब और भी थोड़ी बहुत कमी है तो उनको भी हम पूर्ति कर लेते हैं। तो ये खाली जगह पड़ी है इसको एक्स मान लेते हैं, ये खाली जगह पड़ी है उसको एक्स मान लेते हैं, एक्स मीटर, क्योंकि दोनों समान है। जब ये दोनों समान है तो ये भी आपस में कैसे होंगे, समान। अब केवल अपने पास में नाम अंकित और रह गए। अब छोटा वाला त्रिभुज ये बनना है तो यहीं से चालू कर देते हैं, ए बी सी।
यहाँ पे डी और यहाँ पे ई और यहाँ पे क्या लिख दिया हमने, एफ। तो एक त्रिभुज तो हो गया अपने पास में ए बी सी और एक हो गया ए डी ई बड़ा वाला। तुम तो ये देखे करो कि ये दोनों भुजाएं इनसे और ये जाकर यहाँ पे ए बी पे मिल रही हैं तो ए बी सी हो गया, ए बी सी। अब ये दोनों भुजाएं जाके ए और डी पे मिल रही हैं तो ए डी और ई, ई से मिल रही हैं, यहाँ ऊपर वाले में सी से मिल रही हैं। तो इस तरीका से अपने पास में दो त्रिभुज हो गए। तो अब यहाँ पे चालू करते हैं। <clears throat> माना मीनार की ऊंचाई बराबर हमने क्या मानी है, एच प्लस बारह मीटर। कोण दे रखे अपने पास में, कोण थीटा एक तो है 45 डिग्री व एक है 60 डिग्री। छोटे वाले त्रिभुज में त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज कौन से में, ए बी सी में। अब त्रिभुज ए बी सी में तो यहाँ पे लंब बटे आधार बराबर यहाँ पे टेन कितना है, 45। लंब का मान कितना है अपने पास में, लंब का मान कौन से त्रिभुज में, ए बी सी में, तो ए बी लंब है उसमें, तो लंब कितना है उसमें एच, आधार कितना है एक्स, एक बटे एक। अब हमें मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है, किसकी ऊंचाई ज्ञात करनी है, मीनार की। तो एक्स को आगे रख लेते हैं, एक्स बराबर एच मीटर, डॉट डॉट समीकरण कितना, एक। अब चलते हैं हम बड़े वाले त्रिभुज में। तो बड़े वाले त्रिभुज का नाम क्या है, ए डी ई। तो यहाँ पे है त्रिभुज ए डी ई में, तो उसमें भी लंब बटे आधार बराबर कितना है अपने पास में, टेन कितना है, साठ। अब लंब का मान कितना है, लंब, अब लंब वाली बात आ गई, तो लंब कितना है, त्रिभुज का नाम क्या है, ए डी ई, तो ए डी लंब है उसमें, क्या है, ए डी। अब ए डी की टोटल जो लंबाई है वो एच प्लस बारह है, तो यहाँ पे हमें लंब लिखना है एच प्लस बारह, आधार अपना एक्स है ये, बराबर यहाँ पे अंडर रूट तीन बटे कितना, एक। अब हमें एच प्लस बारह दे रखा है और एक्स का मान लिखना है एच, समीकरण एक से बराबर यहाँ पे है अंडर रूट तीन अपॉन एक। क्या करेंगे हम इस स्थिति में, वज्र गुणा, तो h का गुणा अंडर रूट तीन से करेंगे तो h under root तीन बराबर h plus कितना है, बारह। साइड में जगह ले लेते हैं, एच को आगे लाएंगे, एच अंडर रूट तीन अपने पास से पहले से ही है, एच आगे लाए तो माइनस के बराबर कितना बचा है बारह, और यहाँ पे हमें एच कॉमन लेना है तो अंडर रूट तीन माइनस एक बराबर कितना है बारह, और एच बराबर बारह बटे अंडर रूट तीन माइनस एक गुणा करना है इसमें परिमेयकरण, जिसको बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं परिमेयकरण। तो परिमेयकरण करना है हर के विपरीत चिन्ह को लेकर। अंडर रूट तीन माइनस एक है तो हमें किसका लेना है अंडर रूट तीन प्लस एक का, तो अंडर रूट तीन प्लस एक बटे अंडर रूट तीन प्लस एक, आगे एच बराबर बारह कोष्टक में अंडर रूट तीन प्लस एक बटे कितना है अंडर तीन गुणा अंडर तीन से करेंगे तीन माइनस एक। अब मान रख लेते हैं, जगह है अपने पास में नीचे अभी, तो h बराबर बारह कोष्टक में एक पॉइंट सात तीन दो प्लस एक बटे नीचे आ गया दो, दो से ये कट गए छः, और आगे ले लेते हैं h बराबर, h बराबर जगह नहीं है नीचे तो साइड में देख लेते हैं, और नहीं तो हम यहाँ से पीछे आप भी कर सकते हैं कि h बराबर छः का गुणा दो पॉइंट सात तीन दो से करना है, तो h बराबर आ गया अपना, गुणा कर लेते हैं, छः दूनी बारह का दो हासिल लगी एक, छः तीन अठारह एक उन्नीस को नौ हासिल लगी एक, छः सात बयालीस और एक तैंतालीस को तीन हासिल लगी चार, छः दूनी बारह चार सोलह पॉइंट तीन सौ बानवे, तीन नौ दो मीटर आ गया। अभी तो ये h का मान आया है, हमें टोटल मीनार की ऊंचाई निकालनी है, तो अब लिखना है हमें अतः मीनार की ऊंचाई क्या मानी थी हमने h plus बारह, क्या मानी थी h plus बारह, तो यहाँ पे h का मान सोलह पॉइंट तीन नौ दो प्लस बारह बराबर कितनी हो गई सोलह और बारह अट्ठाईस पॉइंट तीन नौ दो मीटर, ये आ गई अपने पास। तो इस तरीका से सवाल बड़ा सा लग रहा है पर बड़ा है पर कठिन नहीं है, केवल चित्र सीखना है। चित्र अगर आ गया, वही बार बार बता रहा हूँ, चित्र समझ में आ गया तो सवाल में तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये तो एंड चल रहा है अपना, और यहाँ तक तो सीख ही गए होंगे कि तरीका एक ही है सिर्फ। तो इस तरीका से इस सवाल को एक बार नोट कर सकते हैं, तो जिससे अगला सवाल हम बताएं। हाँ, तो लास्ट क्वेश्चन है अट्ठाईसवां, यदि सूर्य का उन्नयन कोण 30 से 60 में परिवर्तित हो जाता है, माँ आगे पढ़ लेते हैं, तो इन दोनों उन्नयन कोणों में कोणों पर 15 मीटर ऊंचे खंभे की छाया की लंबाई में अंतर गया, यानी ये खंभा है, ये क्या है, खंभा, और यहाँ पे अपने पास में मान के चलो सूरज है, यहाँ पे अपने पास में क्या है, सूरज। तो सूर्य का उन्नयन कोण 30 डिग्री से 60 में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पे अपनी छाया पड़ रही है, छाया दो स्थिति में पड़ रही है, ज़्यादा और कम। तो ये कह रहा है कि सूर्य का उन्नयन कोण 30 से 60 में परिवर्तित हो जाता है। यहाँ पे सूर्य का जो उन्नयन कोण था वो 30 डिग्री था और 30 डिग्री में वो परिवर्तित कितना हो जाता है, यहाँ पे वो 60 डिग्री में परिवर्तित हो जाता है। यहाँ पे कोण कितना हो गया, 60। तो मैंने बताया था मीनार के या किसी खंभे के जितने पास में आएंगे कोण बढ़ेगा और जितने दूर जाएंगे कोण घटेगा। 30 से 60 में परिवर्तित हो जाता है। तो इन दोनों उन्नयन कोणों कोणों पर 15 मीटर ऊंचे खंभे की छाया में लंबाई का अंतर कब, यानी 15 मीटर ऊंचे खंभे की छाया, तो खंभे की जो ऊंचाई है वो 15 मीटर है, खंभे की छाया वो कितनी है, 15 मीटर है। तो उसकी छाया की लंबाई का अंतर ज्ञात करना है, छाया की लंबाई का क्या निकालना है, अंतर। तो अब पहली छाया यहाँ थी, दूसरी छाया यहाँ थी, तो इन दोनों छाया का अंतर ज्ञात करना है, दोनों की छाया की लंबाई का क्या निकालना है, अंतर। तो ये है अपने पास में, इसको x metre मान लेते हैं, ये है अपने पास में, इसको क्या मान लेते हैं, y metre. तो देखो ये छाया दोनों की है, छोटे वाले त्रिभुज में अगर देखते हैं तो ये आधार दोनों का है और ये छोटे वाले में नहीं आता है, केवल कौन से में आता है, बड़े वाले में। तो हमें यानी कि y का मान ज्ञात करना है, किसका मान ज्ञात करना है, y का। तो हमें दोनों की छाया की जो लंबाई का अंतर है वो है अपने पास में कितना है, y metre. तो अंकित कर लेते हैं यहाँ पे ए, बी, सी और डी। बहुत बता दिए इस तरीका के सवाल। तो सबसे पहले माना खंबे की छाया का अंतर बराबर हमने लिया बाई मीटर। कोण कोष्टक में थीटा एक तीस डिग्री व एक कितना है साठ डिग्री। छोटे वाले त्रिभुज में त्रिभुज कितना है ए बी सी में एल बटे ए बराबर क्या है अपने पास में टेन साठ है छोटे में, तो एल का मान कितना है पंद्रह और ए का मान आधार का मान कितना है एक्स बराबर अंडर रूट तीन बटे कितना एक, और एक्स बराबर एक्स अंडर रूट तीन बराबर कितना है? पंद्रह, और एक्स बराबर पंद्रह बटे कितना है? अंडर रूट तीन। वज्रगुणा कर देते हैं, परिमेयकरण मतलब अंडर रूट तीन बटे अंडर रूट तीन, एक्स बराबर पंद्रह अंडर रूट तीन बटे तीन, एक्स बराबर पाँच अंडर रूट तीन मीटर। समीकरण कितना हो गया? एक। कंटिन्यूटी यहाँ पे भी इस जगह पे हमें क्या लगाना है? कंटिन्यूटी के चिन्ह लगाने। अब त्रिभुज चलना है हमें बड़े वाले में, ए बी डी में। ए बी डी में लंब बटे आधार बराबर टेन कितना है अपने पास में? तीस। लंब का मान कितना है? पंद्रह बटे आधार का मान कितना है उसमें? X plus Y, X plus क्या है? वाई बराबर एक बटे कितना है? अंडर रूट तीन। तो साइड में ले लेते हैं, दिख नहीं रहा है बच्चों के लिए तो फिर आगे मिस्टेक आएगी फिर। तो एल का मान कितना है उसमें? पंद्रह बटे ए का मान है एक्स प्लस वाई बराबर है एक बटे अंडर रूट तीन। तो वज्रगुणा करेंगे एक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह अंडर रूट तीन। अब हमें इसमें मान रखना है समीकरण एक का, तो पाँच अंडर रूट तीन प्लस वाई बराबर पंद्रह अंडर रूट तीन और वाई बराबर पंद्रह अंडर रूट तीन माइनस पाँच अंडर रूट तीन और वाई बराबर दस अंडर रूट तीन और वाई बराबर दस गुणा एक पॉइंट सात तीन दो, तो वाई बराबर हो गया अपना सत्रह पॉइंट बत्तीस मीटर। अतः दोनों छाया का जो अंतर है, खंबे की छायाओं का जो अंतर है वो है अपने पास में सत्रह पॉइंट बत्तीस मीटर। तो लास्ट में लिख देना यहाँ पे, अतः खंबे की छाया का अंतर, खंबे की छाया का अंतर, छाया का अंतर कितना है अपने पास में? सत्रह पॉइंट बत्तीस मीटर है। तो इस तरीका से अपनी ये पूरी प्रश्नावली हो गई है, यानी समाप्त हो गई है। तो अगर आज इतना ही बहुत है, अगर और देखेंगे तो एक आध दो चार उदाहरण भी देख लेंगे, क्योंकि थोड़े से उदाहरण अलग होते हैं। तो आज इतना ही मैटर है, तो इस सवाल को आप नोट कर सकते हैं।